नमस्कार दोस्तों and welcome back to the channel. I hope you guys are doing well. मेरा नाम है जगदीश और फिर से एक बार आप सभी का स्वागत है आपके अपने चैनल automobiledna में। दोस्तों आज की इस वीडियो में हम स्कोडा की रैपिड को किया की सेल्टॉस के साथ में कंपेयर करने वाले हैं। मुझे अच्छे से मालूम है कि दोनों गाड़ियों का सेगमेंट अलग अलग है, लेकिन प्राइस फैक्टर जो है वो बहुत ही इंपॉर्टेंट रोल प्ले करता है। यहाँ पर हम स्कोडा की रैपिड के टॉप एंड वेरिएंट को यानी कि स्टाइल वेरिएंट को सेल्टॉस के HTK plus variant के साथ में यहाँ पर कंपेयर करने वाले हैं। हर वीडियो की तरह इस वीडियो में भी हमारे साथ में दोस्तों आखिर तक बने रहिएगा, क्योंकि हर एक सेक्शन के बाद में अगर आपके जहन में कुछ डाउट्स हैं तो वो क्लियर हो जाएंगे। और वीडियो ख़त्म होने से पहले मैं आपको दोनों गाड़ियों का प्राइस भी बताऊंगा, जिसकी वजह से आप अपने लिए एक सही फैसला कर पाएंगे कि आपको किया की सेल्टॉस लेनी चाहिए या फिर स्कोडा की रैपिड। क्या आपको लगता है कि स्कोडा की रैपिड बिल्ड क्वालिटी के मामले में Kia Seltos से ज़्यादा मजबूत साबित हो सकती है? क्या आप सोचते हैं कि दोनों गाड़ियों में जो प्राइस गैप है वो आपको रैपिड को भूलकर सेल्टॉस लेने पर मजबूर कर सकता है? आपकी राय में दोनों में से कौन सी गाड़ी आपके लिए वैल्यू फॉर मनी प्रोडक्ट साबित होती है, इस बारे में आप क्या सोचते हैं? अपनी राय नीचे कमेंट बॉक्स में ज़रूर लिखिएगा दोस्तों, जिसका मुझे हमेशा इंतज़ार होता है। और इन दोनों गाड़ियों के बारे में अगर आपके जहन में भी ऐसे कई सारे सवाल हैं तो जानेंगे उन सारे सवालों के जवाब आज की इस वीडियो में। सो let's begin दोस्तों। तो चलिए सबसे पहले बात कर लेते हैं दोनों ही गाड़ियों की प्राइस रेंज और सेगमेंट के बारे में। सेगमेंट की जहां तक बात है दोस्तों, स्कोडा की रैपिड 4 मीटर प्लस की mid size sedan segment car है, वहीं किया की Seltos 4 metre plus SUV segment की कार है। प्राइस रेंज की अगर बात करें तो रैपिड का सेगमेंट स्टार्ट होता है 7,49,000 रुपीस से, जो कि रैपिड की वजह से ही इतना नीचे आया है, और सेगमेंट की कीमत चली जाती है लगभग 15 लाख रुपए प्लस तक। वहीं Kia Seltos जो है उसका सेगमेंट स्टार्ट होता है लगभग 9,89,000 रुपए से शुरू होकर ये 25 लाख रुपए प्लस तक चला जाता है। आगे बढ़ते हैं वीडियो में दोस्तों और बात कर लेते हैं दोनों ही गाड़ियों के डायमेंशंस के बारे में। तो जैसे कि आप अपनी स्क्रीन पर देख पा रहे हैं, रैपिड किया की सेल्टॉस से लेंथ के मामले में 98 mm बड़ी है। उसके अलावा किया की सेल्टॉस विड्थ के मामले में रैपिड से 101 mm, हाइट के मामले में 179 mm और व्हील बेस के मामले में 58 mm ज़्यादा बड़ी है। अब बात कर लेते हैं दोनों ही गाड़ियों के इंजन ऑप्शंस के बारे में। तो जहां पर सेल्टॉस में आपको 1.5 लीटर का पेट्रोल इंजन मिलता है जो कि 115 PS की पावर जनरेट करता है 6300 RPM पर और 144 न्यूटन मीटर का टॉर्क जनरेट करता है 4500 RPM पर। किया की सेल्टॉस के इस वेरिएंट में आपको डीजल इंजन में मिलता है जो कि है 1.5 लीटर डीजल इंजन, 115 PS की पावर देगा आपको 4000 RPM पर और 250 न्यूटन मीटर का टॉर्क प्रोड्यूस करके देगा लगभग 1500 से लेकर 2750 RPM पर। वहीं रैपिड की अगर बात करें तो इसमें आपको मिलेगा 1 litre 3 cylinder turbocharge TSI petrol engine जो कि 110 PS की पावर प्रोड्यूस करता है 5250 RPM पर और 175 न्यूटन मीटर का टॉर्क प्रोड्यूस करके देखा 1750 RPM से लेकर लगभग 4000 RPM पर। अब आगे मुड़ते हैं दोस्तों और देखते हैं कि बिल्ड क्वालिटी के मामले में दोनों गाड़ियां कैसी है और कर्ब वेट पर हम लोग एक नज़र डाल लेते हैं, जिसे जानकर हमें ये अंदाज़ा हो जाएगा कि दोनों गाड़ियों में से किसकी बिल्ड क्वालिटी ज़्यादा मजबूत है। जहां तक Kia Seltos की बात है, आज की डेट तक कंपनी ने ऑफिशियली इसके कर्ब वेट के फिगर्स डिक्लेयर नहीं किए हैं, लेकिन अंदाजन Kia Seltos का वजन है 1345 किलोग्राम से लेकर लगभग 1510 किलोग्राम तक। वही स्कोडा की रैपिड जो है उसका वजन है दोस्तों 1112 किलोग्राम से लेकर 1138 किलोग्राम तक। चलिए लगे हाथ तो आगे बढ़ते हैं और दोनों ही गाड़ियों के ग्राउंड क्लियरेंस पर भी बात कर लेते हैं दोस्तों। तो एक सेडान होने के वजह से जहां पर स्कोडा की रैपिड में आपको मात्र 168 mm का ग्राउंड क्लियरेंस मिल जाता है, वहीं SUV होने की वजह से किया की सेल्टॉस आपको 190 mm का ग्राउंड क्लियरेंस ऑफर करती है। टर्निंग रेडियस की जहां तक बात है दोस्तों, दोनों ही गाड़ियां सेगमेंट अलग अलग होने के बावजूद भी आपको 5.3 मीटर का टर्निंग रेडियस ऑफर करती है, जबकि इनके डायमेंशंस में आपको काफी डिफरेंस देखने को मिल जाता है। अब बात कर लेते हैं दोनों ही गाड़ियों के फ्यूल टैंक कैपेसिटी के बारे में। तो जहां पर आपको किया की सेल्टॉस 50 लीटर का फ्यूल टैंक ऑफर करती है, वहीं स्कोडा की रैपिड आपको इससे 5 लीटर ज्यादा यानी कि 55 लीटर का फ्यूल टैंक ऑफर करती है। और हमेशा की तरह जब बात हो ही रही है फ्यूल टैंक कैपेसिटी की, तो हम माइलेज पर भी गौर कर लेते हैं। तो किया की सेल्टॉस में आपको 16 kmpl से लेकर 21 kmpl तक का माइलेज ऑफर किया जाता है, वहीं स्कोडा की रैपिड में आपको 19 kmpl तक का माइलेज मिल जाएगा दोस्तों। अब आगे बढ़ते हैं वीडियो में और बात कर लेते हैं दोनों ही गाड़ियों के बूट स्पेस के मामले में। तो जहां पर किया की सेल्टॉस में आपको 433 लीटर का बूट स्पेस ऑफर किया जाता है, वहीं स्कोडा की रैपिड आपको 460 लीटर का स्पेशियस बूट स्पेस ऑफर कर पाती है। आगे बढ़ेंगे दोस्तों and let's talk about the wheels या फिर अलॉयज के बारे में बात कर लेते हैं। तो दोनों ही गाड़ियों में आपको 16 इंचेस के अलॉय व्हील्स देखने को मिल जाते हैं। तो अब तक आप समझ गए होंगे दोस्तों कि कुछ चीज़ों में आपको सेल्टॉस ज़्यादा बेहतर लगेगी तो कुछ चीज़ों में आपको रैपिड ज़्यादा बेहतर लगने वाली है।
इसके अलावा अगर दोस्तों हम दोनों ही गाड़ियों में मिलने वाले फीचर्स पर गौर करें तो सबसे पहले एक नज़र डालते हैं दोनों ही गाड़ियों में मिलने वाले कॉमन फीचर्स पर। तो जहां पर हेडलैम्प की बात है, आपको एक में LED और एक में प्रोजेक्टर हेडलैम्प्स मिल जाते हैं। फ्रंट फॉग लैम्प्स आपको दोनों गाड़ियों में देखने को मिल जाएंगे। LED DRLs आपको दोनों गाड़ियां ऑफर करती हैं। ऑटो हेडलैम्प का फीचर भी आपको दोनों गाड़ियों में मिल जाता है दोस्तों। केबिन एम्बिएंट मूड लाइट, साथ ही साथ में 16 इंचेस के अलॉय व्हील्स भी दोनों गाड़ियों में आपको कॉमन मिल जाते हैं। Electronically adjustable ORVM with turn indicator भी आपको दोनों गाड़ियां ऑफर कर देती है। Front armrest with storage space, leather wrap gear knob, 7 या फिर 8 इंच का टच स्क्रीन म्यूजिक सिस्टम आपको दोनों गाड़ियां ऑफर करती हैं। साथ ही साथ आपको सभी बेसिक फीचर्स जैसे कि AM, FM, USB, aux, Bluetooth connectivity, Android Auto and Apple CarPlay जैसे फीचर्स आपको मिलते हैं। लेकिन जहां तक मेरी जानकारी है आपको एप्पल कारप्ले स्कोडा की रैपिड में नहीं मिलता है। स्टीयरिंग माउंटेड कंट्रोल्स आपको दोनों गाड़ियों में देखने को मिल जाएंगे। टिल्ट का ऑप्शन आपको पावर स्टीयरिंग में मिल जाएगा। साथ ही साथ में आपको रियर एसी वेंट्स मिल जाते हैं, क्रूज कंट्रोल देखने को मिल जाएंगे। मिनिमम 2 एयरबैग आपको दोनों गाड़ियों के वेरिएंट्स में मिल जाते हैं। हालांकि स्कोडा की रैपिड के टॉप एंड वेरिएंट में आपको 4 एयरबैग देखने को मिल जाते हैं। साथ ही साथ दोस्तों आपको ABS plus EBD मिल जाएगा, rear view parking camera plus rear parking sensors आपको देखने को मिल जाते हैं और डे नाइट IRVM का जो फीचर है वो दोनों गाड़ियों में आपको कॉमन मिल जाता है। अब वीडियो में आगे बढ़ते हैं दोस्तों और बात कर लेते हैं स्कोडा की रैपिड में मिलने वाले उन सारे फीचर्स के बारे में जो आपको किया की सेल्टॉस यहाँ पर इस वेरिएंट में ऑफर नहीं कर पाएगी। और शुरुआत करेंगे सबसे पहले फीचर से, तो इसमें आपको फुल्ली ऑटोमेटिक क्लाइमेट कंट्रोल मिल जाता है। टिल्ट एंड टेलीस्कोपिक ये दोनों फीचर आपको पावर स्टीयरिंग के साथ में मिल जाते हैं। लेदर रैप स्टीयरिंग व्हील मिल जाएगा, लेदरेट सीट अपहोल्स्ट्री आपको मिल जाती है दोस्तों, रेन सेंसिंग वाइपर्स आपको मिल जाते हैं, रियर आर्मरेस्ट आपको मिल जाएगा अलॉन्ग विथ कप होल्डर्स इसमें मिल जाएंगे। साथ ही साथ आपको रियर विंडस्क्रीन जो है उसका सनब्लाइंड मिलेगा, कूल ग्लव बॉक्स मिलेगा, डेड पेडल फुटरेस्ट आपको देखने को मिल जाएगा, इंफ्रारेड कट डार्क ग्रीन चारों विंडो ग्लासेस मिल जाएंगे, infrared cut front and rear windscreen आपको देखने को मिल जाती है, LED tail lamps आपको मिल जाएंगी दोस्तों रैपिड में। उसी के साथ साथ आपको स्टेनलेस स्टील की स्कफ प्लेट्स मिल जाएंगी रैपिड में, जिस पर रैपिड की ब्रांडिंग आपको देखने को मिल जाती है। रियर स्पॉइलर आपको देखने को मिल जाएगा स्कोडा की रैपिड के स्टाइल वेरिएंट में और आपको 4 एयरबैग का ऑप्शन मिल जाता है, जबकि इस वेरिएंट में सेल्टॉस आपको केवल 2 एयरबैग ऑफर करेगा। अब आगे बढ़ते हैं वीडियो में दोस्तों और बात कर लेते हैं किया की सेल्टॉस में मिलने वाले उन सारे फीचर्स के बारे में जो आपको स्कोडा की रैपिड में नहीं देखने को मिलेंगे। और सबसे पहला फीचर है दोस्तों शार्क फिन एंटीना। उसके बाद में आता है front and rear skid plates आपको मिल जाती हैं दोस्तों।
SUV होने की वजह से इसमें आपको रूफ रेल्स मिल जाएंगी, रियर वाइपर एंड वॉशर मिल जाएंगे, रियर सनशेड कर्टन्स आपको देखने को मिल जाते हैं, smart remote key for engine start ये आपको ऑटोमेटिक के वेरिएंट में ऑप्शन मिल जाता है, push button start and stop का फीचर आपको मिल जाएगा, इलेक्ट्रॉनिकली ऑटो फोल्ड ORVMs आपको मिल जाएंगे, ड्राइवर रियर व्यू मॉनिटर आपको मिल जाता है और चारों के चारों आपको डिस्क ब्रेक मिलेंगे डीजल वेरिएंट में। तो कुल मिलाकर ये 10-12 फीचर्स थे जो आपको सेल्टॉस ऑफर कर पाती है, लेकिन ये आपको स्कोडा की रैपिड नहीं दे पाएगी। आगे बढ़ते हैं दोस्तों और बात कर लेते हैं दोनों ही गाड़ियों के वारंटी ऑफर के बारे में। तो जहां पर Kia Seltos में आपको 3 साल अनलिमिटेड किलोमीटर्स तक की वारंटी, साथ ही साथ में 3 साल अनलिमिटेड किलोमीटर तक का रोड साइड असिस्टेंस मिल जाता है। वहीं स्कोडा की रैपिड में आपको 4 साल या फिर 1 लाख किलोमीटर तक की वारंटी ऑफर की जाती है, 4 साल अनलिमिटेड किलोमीटर तक का रोड साइड असिस्टेंस ऑफर किया जाता है, 4 साल या फिर 60,000 किलोमीटर तक आपको 4 लेबर फ्री सर्विस मिलती है, जिसका इंटरवल या तो 15,000 किलोमीटर या फिर साल में एक बार, which ever is earlier, इस तरीके से आपको ऑफर किया जाता है, जिसकी वजह से मुझे यहाँ पर स्कोडा का वारंटी ऑफर जो है वो थोड़ा सा बेहतर लगता है। अब मुड़ते हैं दोस्तों मेंटेनेंस के मामले में, तो इसमें कोई शक नहीं है कि यहाँ पर स्कोडा के कंपैरिजन में किया का मेंटेनेंस कम हो सकता है। हालांकि इस पे अभी एक सवालिया निशान है, लेकिन Hyundai की सिस्टर कंसर्न कंपनी होने की वजह से थोड़ा सा फायदा किया को डेफिनेटली मिल सकता है। वहीं सभी को पता है ऑन the other hand कि स्कोडा का मेंटेनेंस काफ़ी महंगा होता है, लेकिन अभी अभी मैंने आपको 4 साल का स्टैंडर्ड वारंटी ऑफर एक्सप्लेन किया है, जिसकी वजह से मुझे ऐसे नहीं लगता कि आपको स्कोडा के मेंटेनेंस में कोई दिक्कत आने वाली है। चलिए दोस्तों अब आगे मुड़ते हैं और बात कर लेते हैं इस वीडियो के सबसे इंपॉर्टेंट पॉइंट के बारे में या फिर इंपॉर्टेंट सेक्शन पर, जो कि है प्राइसिंग। प्राइस की शुरुआत करने से पहले एक पॉइंट मैं आपको क्लियर करना चाहूँगा दोस्तों कि मेरे किसी भी वीडियो में या फिर इस वीडियो में जो भी प्राइसेस मैं कोट करूंगा वो सारे के सारे प्राइसेस एक शोरूम कॉस्ट हैं, गाड़ियों की ऑफिशियल वेबसाइट से लिए हुए हैं। अपने शहर में एग्जैक्ट प्राइसिंग के लिए आपको हमेशा नज़दीकी डीलर से संपर्क करना पड़ेगा। और शुरुआत करेंगे रैपिड की प्राइसिंग से दोस्तों। तो रैपिड का जो petrol manual top end variant है जिसका नाम है स्टाइल, एक शोरूम कॉस्ट मुंबई के हिसाब से आपको मिलेगा 11,49,000 रुपीस का, जो कि किया की सेल्टॉस से लगभग 10,000 रुपये सस्ता है। वहीं सेल्टॉस का HTK plus variant है जिसमें आपको पेट्रोल मैनुअल मिल जाता है, डीजल मैनुअल मिल जाता है और डीजल 6 स्पीड ऑटोमेटिक, ये 3 ट्रिम्स अवेलेबल हो जाते हैं। किया की ऑफिशियल वेबसाइट के हिसाब से इन तीनों वेरिएंट का, तीनों ट्रिम्स का प्राइस 11,59,000 रुपीस है, जो कि स्कोडा की रैपिड से मात्र 10,000 रुपये महंगा है। लेकिन ट्रिम वाइज एग्जैक्ट प्राइसिंग के लिए अपने शहर में आपको अपने नज़दीकी डीलर से संपर्क करना पड़ेगा, क्योंकि मुझे बिल्कुल भी नहीं लगता कि पेट्रोल, डीजल और डीजल ऑटोमेटिक तीनों ट्रिम्स की प्राइसेस सेम होंगी। तो कृपया अपने नज़दीकी डीलर से एक बार संपर्क कर लीजिएगा।
अब मेरी राय में सोचना कंज्यूमर को है कि अपनी ज़रूरत क्या है, अपनी प्रायोरिटी क्या है, उसके हिसाब से इन दोनों गाड़ियों में से आप क्या चुनना चाहेंगे। आप सेडान लेना चाहते हैं या फिर आप एक एसयूवी चुनना चाहते हैं। अब एक नज़र डालते हैं दोस्तों दोनों ही गाड़ियों के कंपटीशन पर। तो जहां पर skoda rapid की बात है, skoda rapid के सेगमेंट में उसके अलावा hyundai की वेरना आपको देखने को मिल जाती है, होंडा सिटी मिल जाएगी, Volkswagen की वेंटो मिल जाएगी और मारुति की सियाज जैसी गाड़ियां इसे कंपटीशन देती हैं। वहीं किया की सेल्टॉस में आपको hyundai की क्रेटा देखने को मिल जाती है, टाटा की हैरियर मिल जाती है, MG की hector मिल जाती है और जीप कंपस मिल जाती है। ये गाड़ियां एक दूसरे से कम्पीट करती हैं और आप सभी को मालूम है कि SUV segment बहुत ज़्यादा पॉपुलर होने की वजह से रैपिड के सेगमेंट की गाड़ियां आजकल काफ़ी कम बिकती है और SUVs एक बहुत ही तगड़ा कंपटीशन इन्हें ऑफर कर पा रही हैं। अब एक नज़र डालते हैं दोस्तों दोनों ही गाड़ियों के ड्रॉबैक्स पर। तो जैसे मैंने अभी अभी कहा कि प्राइस पॉइंट की वजह से और SUV segment बहुत ज़्यादा पॉपुलर होने की वजह से कई सारी गाड़ियां हैं जो इस सेगमेंट को एक तगड़ा कंपटीशन और एक बेहतरीन ऑल्टरनेटिव ऑप्शन ऑफर कर रही है। चलिए आगे बढ़ते हैं वीडियो में दोस्तों और एक नज़र डाल लेते हैं दोनों ही गाड़ियों के ड्रॉबैक्स पर। लेकिन सबसे पहले आपको बताना चाहूँगी कि प्राइस पॉइंट और SUV segment काफ़ी पॉपुलर होने की वजह से Kia Seltos की सेगमेंट की कई सारी गाड़ियां हैं जो आज की रेट में skoda rapid के सेगमेंट को एक बहुत ही तगड़ा कंपटीशन दे रही है और एक बेहतरीन ऑल्टरनेटिव ऑप्शंस के साथ में ये गाड़ियां यहाँ पर उभर कर आई है दोस्तों। और सबसे पहले हम बात करेंगे सेल्टॉस के ड्रॉबैक की। तो मुझे ऐसे लगता है कि सेल्टॉस की जो प्राइसिंग है वो थोड़ी सी ओवर प्राइस है। अगला ड्रॉबैक जो मैं सोचता हूं दोस्तों कि इसके जो टॉप एंड वेरिएंट है वो बहुत ही ज़्यादा एक्सपेंसिव है, उनकी प्राइस में कटौती होनी चाहिए। सेल्टॉस की जो राइड क्वालिटी है वो काफ़ी स्टिफ है। उसके अलावा अगर सेल्टॉस में रियर सीट पर आप बैठते हैं तो अंडर थाई सपोर्ट में आपको काफ़ी कमी लगती है। अब देखते हैं रैपिड के ड्रॉबैक्स की ओर। तो सबसे पहला ड्रॉबैक मुझे लगता है इसका डिज़ाइन ये थोड़ा सा आउटडेटेड लगता है। उसके बावजूद ये बहुत ही मच्योर और स्टाइलिश और क्लासी प्रीमियम डिज़ाइन लगता है दोस्तों। इसके क्रीज और जो लाइनिंग्स पूरी गाड़ी पर है वो बहुत ही खूबसूरत है, लेकिन फिर भी जब से स्कोडा की रैपिड लॉन्च हुई है तब से लेकर आज तक ये डिज़ाइन जैसे का वैसा है। मुझे लगता है मॉडर्न एज और अप मार्केट के हिसाब से स्कोडा को इसमें चेंजेस करने चाहिए थे। अगला ड्रॉबैक जो है दोस्तों, मेंटेनेंस जो है इसके बारे में काफ़ी सारी गलत फहमियां लोगों के जहन में है जिसे स्कोडा को क्लियर करना चाहिए और थोड़ी सी ट्रांसपेरेंसी इसमें लानी चाहिए। उसके अलावा अगला ड्रॉबैक है दोस्तों कि इतने सालों के बावजूद जो प्रेजेंस है स्कोडा का इंडिया में उसे स्कोडा ने नहीं बढ़ाया है, जिसकी वजह से उसके डीलर और सर्विस नेटवर्क जो है वो आज भी लिमिटेड है। रैपिड में आखिरी ड्रॉबैक है दोस्तों, एट the moment Skoda की जो रैपिड है वो ऑटोमेटिक में अवेलेबल नहीं है, ना ही डीजल में अवेलेबल हो पाती है। तो कुल मिलाकर ये दोनों गाड़ियों के ड्रॉबैक है जो मुझे लगते हैं। आपको क्या लगता है नीचे कमेंट बॉक्स आपके लिए खुला है दोस्तों। अब मुड़ते हैं दोस्तों आखिरी पड़ाव में वीडियो के और बात कर लेते हैं दोनों ही गाड़ियों के इस कंपैरिजन पर अपने कंक्लूजन के बारे में। तो मुझे ऐसे लगता है कि सभी चीज़ों पर गौर करने के बाद में हम किसी भी गाड़ी को यहाँ पर क्लियरली विनर साबित नहीं कर सकते हैं, क्योंकि दोनों ही गाड़ियों के जो सेगमेंट है वो अलग अलग है और दोनों ही गाड़ियों की खूबियां और फीचर्स, कैरेक्टरिस्टिक्स, ये सभी चीज़ें अलग अलग है। लेकिन इन दोनों गाड़ियों को कंपेयर करने का सबसे इंपॉर्टेंट रीज़न था कि प्राइस जो है वो बहुत ही क्लोज है दोस्तों। लेकिन आपको सोचना है ये सारी चीज़ें देखने के बाद में, सुनने के बाद में और समझने के बाद में कि आपकी ज़रूरत क्या है, आपकी प्रायोरिटीज़ क्या है, रिक्वायरमेंट क्या है, और उस हिसाब से आप या तो रैपिड जो कि एक सेडान है उसे ले सकते हैं या फिर सेल्टॉस जो कि एक एसयूवी है, दोनों में से किसी को भी चुन सकते हैं। मेरी राय अगर आप जानना चाहते हैं तो मेरे हिसाब से मैं अपने लिए दोस्तों किया की सेल्टॉस को लेना पसंद करूंगा, वो भी डीजल में 6 स्पीड ऑटोमेटिक के साथ में। जी हाँ दोस्तों, और मेरी इस चॉइस का पूरा क्रेडिट जाता है कि किया की सेल्टॉस में आपको इंजन वैरायटीज़ बहुत ज़्यादा अवेलेबल है, आपको ऑटोमेटिक्स के ऑप्शंस मिल जाते हैं। ये एक एसयूवी होने की वजह से इसका रोड प्रेजेंस थोड़ा ज़्यादा बेहतर लगता है, ग्राउंड क्लियरेंस इसकी बेटर है दोस्तों, बिल्ड क्वालिटी थोड़ी ज़्यादा मजबूत है। इन सभी रीजंस की वजह से मैं किया की सेल्टॉस को लेना चाहूँगा दोस्तों। लेकिन अब ये आपको तय करना है कि आपकी ज़रूरत के हिसाब से आप क्या चुनेंगे, रैपिड या फिर सेल्टॉस, ये नीचे कमेंट बॉक्स में लिखिएगा दोस्तों। और आज की इस वीडियो में आपकी राय में दोनों गाड़ियों में से कौन सी गाड़ी जीती है इसका भी मुझे इंतज़ार रहेगा, तो ये चीज़ भी आप नीचे कमेंट बॉक्स में लिखना मत भूलिएगा। आज के लिए इतना ही दोस्तों। मैं उम्मीद करता हूं कि ये वीडियो आपको पसंद आया होगा। अगर ये वीडियो आपको पसंद आया है तो इसे अपने दोस्तों के साथ में फेसबुक और व्हाट्सएप पर शेयर करना बिल्कुल भी ना भूलें। अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो इसे सब्सक्राइब करना और बेल आइकन ऑल नोटिफिकेशन के बटन को दबाना बिल्कुल भी ना भूलें। और हमेशा की तरह जब तक हम और आप मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए सुरक्षित चलिएगा, सुरक्षा नियमों का पालन कीजिएगा, अपनी और दूसरों की जान की रक्षा कीजिएगा। धन्यवाद दोस्तों।